हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Sandwich Method 11 से मल्टीप्लाई 111 से या फिर 1111 से मल्टीप्लाई। बड़े ही आराम से करेंगे, बड़े ध्यान से देखिए कैसे हमने करना है। 23 को 11 से अगर मल्टीप्लाई करना हो तो हमें क्या करना है, इसे हम Naught Sandwich Method बोलेंगे। नॉट मतलब ज़ीरो। जैसे यहाँ पर 11 है यानी कि टू डिजिट्स हैं तो उससे एक जीरो कम लेनी है, यानी कि सिंगल जीरो लेना है। और आप यहाँ पर एक इधर जीरो लगा दीजिए, एक इधर जीरो लगा दीजिए। इस कंसेप्ट को समझिएगा, फिर 111 से 111 से यानी कि मल्टीप्लाई करना बहुत आसान लगेगा। देखिए एक एक जीरो लगाया दोनों तरफ, फिर आपने क्या करना है, जैसे यहाँ पर टू डिजिट्स है ना तो दोनों डिजिट्स को ऐड करना है। जैसे जीरो प्लस थ्री, पीछे से दो उठाए, जीरो प्लस थ्री क्या होता है, थ्री होता है। फिर नेक्स्ट टू डिजिट उठा लो, थ्री प्लस टू क्या होता है, फाइव होता है। फिर नेक्स्ट टू उठाइए, टू प्लस जीरो क्या होता है, टू होता है। दैट्स इट, 253 इसका आंसर है। अभी देखिए इसी तरह से मान लीजिए 54 को 11 से मल्टीप्लाई करना है तो हमें क्या करना है, 11 है, टू डिजिट नंबर है तो एक एक जीरो लगानी है, एक इधर लगाइए एक इधर लगाइए, फिर ऐड करिए दो दो डिजिट्स को। जीरो प्लस फोर को ऐड किया फोर, फाइव प्लस फोर को ऐड करते हैं तो नाइन, फाइव प्लस जीरो को ऐड करते हैं तो फाइव। आंसर कितना आया, 594। और देखिए 88 ले लीजिए, 88 को अगर 11 से करना है तो एक एक जीरो लगेगा, थोड़ा सा चेंज आएगा इसमें, जीरो प्लस एट एट, लेकिन जब एट प्लस एट सिक्सटीन करोगे तो बस सिक्स लिखना है, वन अलग छोड़ देना आपने, क्योंकि वन को अभी आगे यूज करेंगे। एट प्लस एट सिक्सटीन, सिक्स लिखा, वन कैरी के लिए छोड़ दिया, फिर next two digits eight plus zero eight होता है, एट में ये वन ऐड कर दो तो यानी कि 968 आंसर आएगा। तो मुश्किल नहीं है, बिल्कुल आसान है। आगे देखिए, अब मैंने 11 से हमने किया तीन नंबर को, अब अगर मैं इसी 23 को इसी 23 को अगर हमने 111 से मल्टीप्लाई करना हो तो क्या करेंगे, बड़े ध्यान से देखना। अब क्या होगा, फर्क क्या आएगा, यहां पर दो बार वन था तो सिंगल जीरो लगाया था, सिंगल नोट लगाई थी। अब डबल नोट सैंडविच बनाएंगे। डबल नोट मतलब तीन बार वन है तो दो जीरोस लगा दीजिए। क्या कर दिया हमने, दो जीरोस लगा दी। अब दो जीरोस लगाने से क्या होगा, ये देखिए, अब तीन वन है तो तीन तीन यहां से उठाने इकट्ठे, जैसे यहां पर दो दो की एडिशन की थी, अब तीन की करनी है। जीरो प्लस जीरो प्लस थ्री कितना होगा, थ्री होगा, राइट। एक स्टेप हो गया। फिर नेक्स्ट वैल्यू जीरो से शुरू करो, जीरो प्लस थ्री प्लस टू कितना होगा, फाइव होगा, राइट। सेकंड नंबर वाला भी हो गया। फिर थ्री से शुरू करिए, three plus two five, five plus zero five, ये भी हो गया। अब टू से शुरू करना है, two plus zero plus zero टू डबल फाइव थ्री हमारा आंसर है। तो देखिए कितना आसान है, मुश्किल नहीं है। सेम अगर मैं 54 की बात करूं और 54 को 111 से अगर मल्टीप्लाई करूं तो क्या बनेगा, एक जीरो इधर लगाइए, एक जीरो इधर, एक जीरो इधर, एक जीरो इधर, यानी कि दो दो जीरो दोनों तरफ लगानी है आपने। फिर ऐड क्या करना है, तीन तीन को, zero plus zero plus four four, zero plus four plus five nine, four plus five plus zero nine, five plus zero plus zero five, तो फाइव डबल नाइन फोर हमारा आंसर है, राइट। सेम क्वेश्चन देखिए 11 से भी किया, 111 से भी, ऐसे ही 88 को भी हम एक बार 111 से करके देखते हैं कि इसका आंसर क्या आएगा, देखते हैं। अब देखिए लास्ट वाले तीन डिजिट्स ऐड करो, zero plus zero plus eight eight, zero plus eight plus eight sixteen बनता है, सिक्स यहाँ पर वन कैरी, राइट। और इसके बाद इसके बाद इस एट से शुरू करेंगे, eight plus eight sixteen, sixteen plus zero sixteen ही रहा, लेकिन उस सिक्सटीन में वन ऐड किया तो सेवनटीन बन गया, सेवन लिखा वन फिर कैरी, राइट। फिर इस एट से शुरू करेंगे, eight plus zero plus zero eight, eight में वन ऐड किया नाइन, तो यानी कि नाइन सेवन सिक्स एट हमारा आंसर है। ये तो हमने टू डिजिट नंबर्स को 111 से किया है। अभी हम थ्री डिजिट नंबर को भी कर सकते हैं, फोर डिजिट नंबर को भी कर सकते हैं। ये देखिए हमने अगर 234 को 111 से मल्टीप्लाई करना हो, मेथड सेम है, दो जीरोस लगाइए, राइट, दो जीरोस लगाए, तीन तीन को ऐड करो, zero plus zero plus four क्या बनेगा, फोर बनेगा, zero plus four plus three seven, four plus three seven, seven plus two nine, फिर थ्री से शुरू करिए, three plus two five, five plus zero five, फिर टू से शुरू करो, two plus zero plus zero two, यानी कि टू फाइव नाइन सेवन फोर हमारा आंसर है। ये देखिए थ्री डिजिट नंबर को 111 से किया, कितनी आसानी से हो गया। हम फोर डिजिट नंबर को भी 111 से कर सकते हैं। ये देखिए 1348, मान लीजिए इसको मल्टीप्लाई करना है 111 से, दो दो जीरोस लगाओ दोनों तरफ और तीन तीन उठाओ सेट, यहाँ पर तीनों को ऐड किया, zero plus zero, zero plus zero plus eight eight, फिर अगले जीरो से शुरू करना है, zero plus eight eight, eight plus four twelve, two यहाँ पर वन कैरी, अब ये याद रखना है। फिर eight plus four twelve, twelve plus three fifteen, fifteen plus one sixteen, six आ गया, वन कैरी। फिर यहाँ से शुरू करिए, four plus three seven, seven plus one eight, eight plus one nine, ये कैरी वाला खत्म हो गया। यहाँ पे देखिए निशानी क्या होती है, फोर डिजिट्स हो गए हैं ना, तो वन टू थ्री फोर, चार यानी खत्म हो चुके हैं। अब इस थ्री से शुरू करना है, three plus one four, four plus zero four, right. अब ये last one plus zero plus zero one, यानी कि one four nine six two eight हमारा आंसर होगा। अब देखिए सिर्फ यही नहीं, मान लीजिए मुझे टू थ्री वन टू को मुझे 1111 से मल्टीप्लाई करना है। देखिए इससे भी आगे चल सकते हैं। जीरोस कितनी लगेंगी? अब तीन जीरोस लगेंगी, ट्रिपल नॉट। पेयर किस किस के बनेंगे? चार चार के बनेंगे। ये देखो, ये चार इकट्ठा पकड़ लो, इन चारों डिजिट्स को ऐड किया तो टू ही बनेगा। अब दूसरे नंबर से शुरू करो, zero plus zero plus two plus one कितना बना? थ्री। अब यहाँ से शुरू करो, zero plus two two, two plus one three, three plus three six, right. अब निशानी क्या रखनी है? ये तीन डिजिट्स हो गए, यानी ये तीन खत्म हो गए, यहाँ से शुरू करना है, right. Two plus one three, three plus three six, six plus two eight. चलिए एट भी आ गया, राइट। अब चार डिजिट्स हो गए हैं तो ये चार खत्म हो गए, वन से शुरू करना है। One plus three four, four plus two six, six plus zero six, right. अब पाँच ये हुए तो पाँच ये भी गए, अब थ्री से शुरू करना है। Three plus two five, five plus zero five, यानी कि फाइव ही रहेगा। अब इसके बाद टू से शुरू कर लेंगे, सब ऐड करोगे तो क्या बनेगा? टू बनेगा, यानी कि two five six eight six three two हमारा आंसर है। देखिए कितने आसान मेथड से इलेवन से, वन हंड्रेड इलेवन से और वन थाउजेंड वन हंड्रेड इलेवन से आप इसके ज़्यादा चाहे फाइव टाइम्स वन हो आप उससे भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। तब जीरोस कितने लगाओगे? फोर, और सेट कितने कितने बनाओगे? फाइव फाइव के सेट बनाओगे। तो बहुत ही आसान है। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। Thank you.